A very good evening to all of you. Myself Harneet Singh, your mentor for UPSC Commerce and Management Optional. तो फाइनली UPSC Commerce Optional 2023 का exam ओवर हो चुका है and in today's video I am going to briefly analyse कि आपका exam कैसा आया था। सो बेसिकली डिस्कस करेंगे कि भाई किस किस सब्जेक्ट से कौन कौन से क्वेश्चंस आए, क्या क्या उनके टॉपिक्स थे और किस लेवल के क्वेश्चंस थे कि भाई इजी था, मॉडरेट थे, डिफिकल्ट थे। अब ये एनालिसिस हेल्प करेगा उन स्टूडेंट्स को जो बेसिकली 2024 को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग ही वो अपनी प्रिपरेशन करेंगे, उसके अकॉर्डिंग ही किस लेवल, किस डेप्थ में जाना है प्रैक्टिस में, वो डिसाइड होगा। ठीक, तो डायरेक्टली जंप करते हैं। पहले तो as you all knows, paper के अंदर पेपर वन की बात कर रहे हैं आज हम, और पेपर के अंदर हमारे पास दो सेक्शंस होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए के अंदर भी हमारे पास फोर क्वेश्चंस होते हैं और सेक्शन अगर बी की बात करूं उसके अंदर भी फोर क्वेश्चंस होते हैं और हर एक क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स का होता है, हर एक क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स का होता है। तो बेसिकली टू हंड्रेड मार्क्स का सेक्शन ए होता है और हमारा टू हंड्रेड मार्क्स का सेक्शन बी होता है। ठीक, अब इन टोटल एट क्वेश्चंस में से स्टूडेंट्स को सिर्फ फाइव क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, जिसमें से फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होता है और फिफ्थ क्वेश्चन कंपलसरी होता है। बाकी डिटेल्स आप सभी को पता है। ठीक, अब सेक्शन ए के अंदर, सेक्शन ए के अंदर हमारे पास बेसिकली फोर सब्जेक्ट्स होते हैं। एक financial accounting, cost accounting, taxation and auditing. तो सेक्शन के अंदर जो चार क्वेश्चंस आएंगे वो इनमें से बने होते हैं और जनरली जो पैटर्न अब तक यूपीएससी फॉलो करता आया है वही पैटर्न हमें इस बार भी दिखा है कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग से सेम लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं सिक्सटी और सिक्सटी मार्क्स के। बेसिकली सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चन हमारे फाइनेंशियल अकाउंटिंग से थे, सिक्सटी मार्क्स के कॉस्ट अकाउंटिंग से थे। ठीक, और टैक्सेशन से थे हमारे फिफ्टी फाइव मार्क्स के और ऑडिटिंग से थे ट्वेंटी फाइव मार्क्स के, मतलब लेस इंपॉर्टेंस दी गई थी ऑडिटिंग को एज यूजुअल। अब इधर जो एक अलग चीज देखने को मिली हमें इस बार, जनरली एक आधा क्वेश्चन हमें मिल जाता है जिसमें टैक्स के क्वेश्चंस नहीं होते। मतलब जनरली यूपीएससी क्या कर रहा था अभी तक पास्ट ईयर में, फाइनेंशियल अकाउंटिंग या कॉस्ट अकाउंटिंग में से किसी एक में से एक ज्यादा क्वेश्चन देता था, मतलब वो सेवेंटी या सेवेंटी फाइव तक जाते थे। और एक क्वेश्चन ऐसा होता था जिसमें टैक्सेशन का क्वेश्चन नहीं होता था, मतलब वो क्वेश्चन स्टूडेंट अटेम्प्ट कर लेता था कि भाई चलो टैक्स नहीं आती मुझे। इस बार क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर चारों क्वेश्चंस में चारों क्वेश्चंस में आपको टैक्स के क्वेश्चंस देखने को मिले। तो मीन आप टैक्स को अवॉइड नहीं कर सकते। तो अगर कोई अब तक ये सोच के चल रहा था कि वो वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लूंगा जिसमें टैक्स नहीं होगा, अब वो आपके पास ऑप्शन नहीं दिखा मेरे को इस बार कि हाँ भाई सारे क्वेश्चंस में आपको टैक्स के क्वेश्चंस दिखे। मतलब अगर आप कोई भी क्वेश्चन चूज करोगे, फर्स्ट तो कंपलसरी होता है, इनमें से कोई भी चूज करोगे आपको टैक्स अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा। ठीक, तो मतलब कहीं ना कहीं फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग दोनों की इक्वल इंपॉर्टेंस हमें पढ़ते वक्त देनी है, टैक्सेशन को भी हमें इंपॉर्टेंस ज्यादा देनी है, ऑडिटिंग सेम को सेम चीज है, पहला एक कंपलसरी में दिख जाता है और एक क्वेश्चन हमें किसी दूसरे क्वेश्चन में दिख जाता है। ठीक, यही पैटर्न फॉलो हुआ था। बात करूं सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी के अंदर हम सबको पता है दो सब्जेक्ट्स हैं, financial management and FMI, that is financial market and institutions. FMI, इसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट की इंपॉर्टेंस ज्यादा रहती है, जैसे मैं हर बार बोलता हूं बच्चों को फोकस करो। 135 मार्क्स के आए थे फाइनेंशियल मैनेजमेंट के क्वेश्चंस और एफएमआई के आए थे 65 के। पिछली बार कम थे, इस बार ज्यादा देखने को मिले एफएमआई के, बट ठीक है, इतने एक्सपेक्टेड रहता है। ठीक, टोटल हो गए 200 मार्क्स। फिर बता दूं, जो ये मैंने एनालिसिस किया है वो सारे क्वेश्चंस का मिला के किया है, सारे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट नहीं करने होते, बेसिकली 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं। ठीक, अब नेक्स्ट जो पॉइंट आता है एनालिसिस का, डिस्कशन का, वो आता है हमारा कि थ्योरी और प्रैक्टिकल का क्या डिवीजन रहा है। क्योंकि जनरली स्टूडेंट सोचते हैं कि अगर कॉमर्स ऑप्शनल दे रहे हैं, वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग वर्ड सुना, कॉस्ट अकाउंटिंग वर्ड सुना, टैक्सेशन वर्ड सुना, तो उनके माइंड में एक परसेप्शन चला जाता है कभी कभार, जो बिल्कुल ही फ्रेशर्स होते हैं, कि भाई बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं, राइट, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं। बट मैं यहां उनको फिर प्रूव करना चाहता हूं कि यूपीएससी के अंदर कॉमर्स में आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल मिलने वाले हैं, यहाँ पे थ्योरी को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस दी जाती है जितनी न्यूमेरिकल को दी जाती है। अगर हम कॉमर्स ऑप्शनल की बात करें, जैसे अगर सेक्शन ए की बात करूं, हमारे पास चार subject, financial accounting, cost accounting, taxation और ऑडिटिंग। जनरली देखें तो तीन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं और एक थ्योरी सब्जेक्ट है। बट अगर आप डिवीजन देखोगे तो थ्योरी का डिवीजन 75% क्वेश्चंस हमारे थ्योरी के थे और 45% प्रैक्टिकल, मतलब 110 मार्क्स हमारे थ्योरी क्वेश्चंस थे और 90 मार्क्स के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस थे। और इसी रीजन की वजह से मैं हर बार बच्चों को बोलता रहता हूं कि भाई अपनी आंसर राइटिंग मत छोड़ो, अपनी आंसर राइटिंग पे फोकस करो। ठीक, क्योंकि इक्वल देख रहे हो, कहीं ना कहीं इक्वल इंपॉर्टेंस मिलती है थ्योरी और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स को। फिर नेक्स्ट बात कर लेता हूं मैं सेक्शन बी की। तो सेक्शन बी के अंदर भी इस बार हमें सेम पैटर्न देखने को मिला, बेसिकली दो सब्जेक्ट्स, फाइनेंशियल मैनेजमेंट और फाइनेंशियल मार्केट्स एंड इंस्टीट्यूशंस। इस बार भी 110 मार्क्स की थ्योरी रही और हमारा 90 मार्क्स का प्रैक्टिकल रहा। मतलब फाइनेंशियल मैनेजमेंट से भी अच्छे लेवल के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मतलब थ्योरी और प्रैक्टिकल्स दोनों को ही हमें इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है। ऐसा नहीं कर सकते कि भाई थ्योरी कर रहे हैं प्रैक्टिकल छोड़ देंगे हम वहां पे, या प्रैक्टिकल कर रहे हैं थ्योरी छोड़ देंगे। ठीक।
चलें अब नेक्स्ट, अब हम कर लेते हैं क्वेश्चंस डिस्कस डायरेक्टली। सबसे पहला क्वेश्चन जो कि कंपलसरी क्वेश्चन होता है सेक्शन ए का। सेक्शन ए में हमारे पास क्वेश्चन क्या था, what do you mean by the buyback of shares by companies, explain the reasons and sources of buyback of shares. Financial accounting से क्वेश्चन है, एज ऑल नो कि बायबैक हमारा टॉपिक है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है क्योंकि डायरेक्टली आपसे पूछा गया है। देखो अगर मैं ओवरऑल ओवरऑल बात करूं कि एग्जाम का लेवल क्या था, तो मुझे लगा कि इजी से मॉडरेट, मतलब मैं कहूंगा इजी की तरफ ज्यादा बेंड है, इजी लेवल का एग्जाम आया हुआ था। अगर आपने सीरियसली प्रिपेयर किया होगा तो मतलब ही नहीं बनता कि आपको एग्जाम डिफिकल्ट लगा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है कॉस्ट अकाउंटिंग का। Cost accounting is becoming more and more relevant in the emerging economy scenario in India. Comment. हाँ, एक दो क्वेश्चन इस बार मेरे को अच्छा लगा देखने को कि डायरेक्ट क्वेश्चंस देने की बजाय थोड़ा सा मोल्ड कर दिया। बेसिकली यहाँ पे एक स्टेटमेंट दे रखी है उसके बारे में लिखना है, यहाँ पे आप इंपॉर्टेंस एडवांटेजेस वगैरह कॉस्ट अकाउंटिंग के डिस्कस करते हो, बट इजी लेवल का क्वेश्चन है अगर आपने प्रिपरेशन करी है तो। ठीक, फिर आता है explain the major points to be considered by auditor while auditing the accounts of NPO. Direct questions आपका ऑडिटिंग ऑडिटिंग फॉर एनपीओ से। ठीक, फिर आता है क्वेश्चन नंबर वन का D, briefly explain the accounting treatment of government grants as per accounting standard number twelve। अच्छा, यहाँ पे भी अगर आप फिर देख लो तो यूपीएससी डायरेक्टली दे रहा है आपको कि आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर ट्वेल्व के अकॉर्डिंग वर्क करना है, मतलब अकॉर्डिंग आंसर देना है। यहाँ पे जनरली स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई इंड एएस पढ़ के जाएं या एएस पढ़ के जाएं। तो बेटा मैं फिर बोलूंगा आपको दोनों ही पढ़ के जाने हैं क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन है एएस ट्वेल्व के अकॉर्डिंग आंसर देना है। ठीक, अच्छा एक चीज और फिर देखो वही सेम पैटर्न फॉलो हुआ जो मैं हर बार स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से एक टेन मार्क्स का शॉर्ट नोट ही आएगा, तो ज्यादा टाइम वेस्ट करने की भी जरूरत नहीं है कि आप उसके बड़े बड़े प्रैक्टिकल्स या न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हो। इस बार भी हमें एक शॉर्ट नोट ही देखने को मिल रहा है हर बार की तरह, फ्यूचर का पता नहीं, शॉर्ट नोट हमें देखने को मिलेगा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से। ठीक, इजी कहूंगा क्वेश्चन का क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमारे पास पांच से छह उन्होंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बता रखे हैं, उसी में से डायरेक्टली बता दिया भाई ए एस ट्वेल्व को एक्सप्लेन कर दो। तो अगर आपने प्रिपरेशन करी होगी तो ए एस ट्वेल्व हंड्रेड परसेंट ही पढ़ा होगा आपने। नेक्स्ट आता है लास्ट फर्स्ट का last question, an assessee is not a liable in respect of his own income for tax purposes, but the liability may extend to some other incomes also. Explain. Question की स्टेटमेंट हल्की सी घुमाई है बट क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इजी है। बेसिकली कहना क्या चाह रहा है कि एसएससी सिर्फ अपने इनकम के लिए टैक्स नहीं भरता, कुछ और इनकम्स के लिए भी टैक्स भरता है, आपको वो एक्सप्लेन करना है। तो टैक्सेशन से क्वेश्चन हो गया। और याद करो क्लबिंग ऑफ इनकम, जब हम बात करते थे कि भाई उसके सन की डॉटर की इनकम ऐड होगी, वाइफ की इनकम कब ऐड होगी, तो उसके प्रोविजंस वो मांग रहा है बेसिकली।
ठीक, नेक्स्ट आता है हमारे पास question number two A, balance sheet दे रखी है और ये हमारा जो क्वेश्चन है वो है हमारा रिकंस्ट्रक्शन ऑफ कंपनी से। अब इधर भी देख लो आपकी किस्मत कितनी अच्छी थी, मतलब स्टूडेंट्स जिन्होंने exam दिया कितनी अच्छी किस्मत थी। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में अगर मैं बोलूं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में एक ही डिफिकल्ट टॉपिक स्टूडेंट्स को जनरली लग रहा होता है, लास्ट वाला रिकंस्ट्रक्शन। अब उसमें भी तीन चीजें, दो चीजें होती हैं, या तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन या एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, मतलब अमेलगमेशन वगैरह वाले। अब इधर भी हमें जो क्वेश्चन देखने को मिला इस बार, वो देखने को मिला इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन से, और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन हमारी इजी रहती है अमेलगमेशन के क्वेश्चन से। तो ये भी एक इजी क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल मिल गया, अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो हंड्रेड परसेंट आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा और आपका इजीली हो गया होगा। ठीक, चलें आगे। नेक्स्ट आता है हमारे पास एक क्वेश्चन कॉस्ट अकाउंटिंग से, जिसमें बेसिकली डिसीजन मेकिंग का क्वेश्चन था। आपको दो मशीन्स के बारे में, ए और बी के बारे में डिटेल्स दे रखी थी, आपको इवेल्युएट करना था। फिर आता है हमारे पास question number two C, what is the relevance of residential status as per the income tax act 1961। Residential status की वो बतानी थी रेलेवेंस, बेसिकली कब आप रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट और वो हो तो उसकी टैक्स लाइबिलिटी क्या होती है, वो एक टेबल से क्रिएट होता है ना, याद करो कि हाँ भाई रेजिडेंट है तो ये वाली टैक्स लाइबिलिटीज होती हैं, नॉन रेजिडेंट है तो ये वाली होती हैं वो। फिर उसके बाद कि कैसे रेजिडेंशियल स्टेटस डिटरमाइन किया जाता है। बेसिकली दो क्वेश्चन है और दोनों ईजी हैं। एक तो नीचे वाला कि रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे डिटरमाइंड होता है, वो बे, बेसिक कंडीशंस, फिर सबसिक्वेंट कंडीशंस वो एक्सप्लेन करनी थी। ऊपर वाले में आपको वो करना था, याद रखना कि हाँ भाई अगर रेजिडेंट है तो ये ये इनकम होंगी, अगर रेजिडेंट नॉन ऑर्डिनरी है तो वो वो इनकम होंगी, वो वाला क्वेश्चन। तो दोनों क्वेश्चन आपके क्वेश्चन एक्सप्लेन होने थे। इजी क्वेश्चन कहूंगा इसे मैं, इजी क्यों कह रहा हूं, डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्टी नहीं है। नेक्स्ट आता है हमारे पास which from the following prepare process accounts बनाने थे। Simple question, process cost accounting का प्रोसेस अकाउंट्स बनाने हैं। यहाँ पे मॉडरेट इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाते हैं, बट क्वेश्चन का जो लेवल है बहुत ही ज्यादा ईजी है। अब देखो मैं जब इसको मार्क कर रहा था ना इजी मॉडरेट या डिफिकल्ट, तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि सारे क्वेश्चंस को मैं इजी मार्क कर दूं। अब जिसको मैंने मॉडरेट भी मार्क किया है ना, तो दो ही रीजन की वजह से मॉडरेट मार्क किया है। रीजन बीइंग पहला कि वो तो न्यूमेरिकल लग रहा है, मुझे लग रहा है टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। सेकंड, वो मॉडरेट इसलिए उससे कि बाकी क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा इजी हैं तो उनके अकॉर्डिंग वो मॉडरेट है, वरना मैं ओवरऑल देखूं तो पेपर का लेवल बहुत ईजी है। ठीक, Mister A resident of Chennai owns two houses, basically हमारा टैक्सेशन से क्वेश्चन क्वेश्चन था, थ्योरी क्वेश्चन। इसमें आपको अगर प्रोविजन सारे हाउस के पता हो तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आपकी कैलकुलेट हो जाएगी। नेक्स्ट आता है हमारे पास ऑडिट का question, and audit is not essential for an investigation, explain the general procedure followed in investigation. Auditing and investigation से इजी क्वेश्चन। फिर आता है फोर ए, आई थिंक जो स्टूडेंट्स इस बार exam देके आए लकी here, लकी क्यों? फिर आपको क्वेश्चन देखने मिल गया इशू ऑफ शेयर्स से। मतलब मुझे नहीं लगता किसी कोई बच्चे ने ये क्वेश्चन छोड़ा होगा।
इशू ऑफ शेयर से क्वेश्चन है, आपको जर्नल एंट्रीज पास करनी है, सिर्फ बैलेंस शीट भी नहीं बनानी। मतलब इससे इजी क्वेश्चन तो वो दे नहीं सकते। मतलब क्लास ट्वेल्थ से हम करते आ रहे हैं इस क्वेश्चन को, तो I think सभी ने करा ही होगा। ठीक, फिर आ जाता है हमारे पास, फिर आ जाता है फोर्थ बी। फोर्थ बी में discuss the concept of division of independent profit centre, compare the rate of method and residential income and performance और resident method of performance evaluation of division. Basically cost accounting का जो हमारा लास्ट चैप्टर है, responsibility accounting and divisional performance, उधर से क्वेश्चन था। मॉडरेट लेवल बोलूंगा कि जनरली स्टूडेंट्स इग्नोर करते हैं ऐसे चैप्टर्स को, बट हाँ जब आपने अगर हमारे मॉक टेस्ट दिए होंगे या फिर हमारे टेस्ट सीरीज दी होंगी तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपको दिखे होंगे वहां पे। ठीक है, मतलब इस चैप्टर को जब पढ़ोगे तो इसके अंदर दो ही चीजें हैं, सेंटर्स, प्रॉफिट सेंटर्स हैं और मतलब डिफरेंट सेंटर्स हैं और मेथड्स हैं। तो अगर आपने उस चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको आंसर आता होगा इसका भी। नेक्स्ट आता है explain the following as per the income tax act 1961। हाँ, ये क्वेश्चन देख के मुझे मजा आया, मजा आया क्योंकि जनरली जब हम टैक्स उसकी बात करते हैं इनकम फ्रॉम सैलरी, तो स्टूडेंट्स न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं कि हाँ भी सैलरी से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा। इन्होंने इस बार थ्योरी क्वेश्चन दिया, मस्त था कि आपको ग्रेचुइटी की वो एक्सप्लेन करने कंडीशंस मतलब प्रोविजंस और लीव इनकैशमेंट के करने हैं। मॉडरेट बोलूंगा, रीजन बीइंग अगर आपको डिटेल में प्रोविजंस याद होंगे ग्रेचुइटी और लीव इनकैशमेंट्स के, और अगर आपने अच्छे से फ्लो चार्ट वगैरह बनाया होगा तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलने वाले हैं। मतलब अच्छा अपॉर्चुनिटी है इस आंसर को रिप्रेजेंट करने की। ठीक, ये था हमारा पूरा का पूरा सेक्शन ए। देखो अब मस्त कितना इजी क्यों बोल रहा हूं मैं सेक्शन ए को, आपने देखा हो अगर हम बात करें फाइनेंशियल अकाउंटिंग में, तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग में भी रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर से इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन मिला हमें, राइट, तो इजी क्वेश्चन मिला वहां पे भी। इशू ऑफ शेयर्स का क्वेश्चन देखने को मिला, इजी क्वेश्चन देखने को मिले। एक दो क्वेश्चन थे जो सिर्फ घुमा के, हल्का सा घुमा के दिया कि जैसे हमारा वो हो गया जो मैंने बात करी अपना जो ऊपर स्टेटमेंट्स दे रखी थी आपकी दो, हल्का सा घुमाया, हल्का हल्का सा भी कहते हैं ना कि इतना मोल्ड नहीं करेंगे तो फिर यूपीएससी का पेपर ही क्या रहेगा। मतलब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, और आपने देखा होगा टैक्स आपको हर एक क्वेश्चन में मिली है, तो टैक्स आपको इस बार पढ़ के जानी है अच्छे से। चले आगे, नेक्स्ट आता है हमारे पास सेक्शन बी। सेक्शन बी के अंदर बेसिकली हमें दो क्वेश्चंस, मतलब दो सब्जेक्ट से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, एक हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट और एक हमारा फाइनेंशियल मार्केट एंड इंस्टीट्यूशंस। दोनों इजी रहने वाले हैं। अच्छा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट को देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी है स्टूडेंट्स को, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन देखो अगर आपने अभी देखा हो तो मैक्सिमम वेटेज होती है, सारे सब्जेक्ट्स देख लूं सबसे ज्यादा वेटेज किसकी होती है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट की। पहला question compulsory question, explain the financial indifference point in the context of EBIT EPS analysis. EC direct question आपको EBIT EPS analysis से। फिर what is meant by capital structure, discuss the major determinants of capital structure. मतलब डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके सामने दे रखे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैपिटल स्ट्रक्चर से।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है explain the objectives of monetary policy of RBI. तो एफएमआई से जो हमारा पहला क्वेश्चन हो गया, और ये है हमारा क्वेश्चन आया कि आरबीआई एज अ रेगुलेटर। ठीक, फिर आता है हमारे पास what is the capital market, discuss the role of capital market in economic development of the country. FMI से सेकंड क्वेश्चन और कैपिटल मार्केट से रिलेटेड। देखो अगर आप दोनों क्वेश्चंस देखो, objectives of monetary policy of RBI और व्हाट इज कैपिटल मार्केट, बहुत इजी क्यों कह रहा हूं मैं इन क्वेश्चंस को कि एक बार हाइपोथेटिकली ले लो, आप इनको पढ़ के भी नहीं गए तो एवरीवन नोज, क्योंकि अगर आप यूपीएससी कैंडिडेट हो कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है और उसमें आरबीआई का रोल क्या होता है, कैपिटल मार्केट क्या होती है और उसका रोल क्या होता है इकोनॉमी में। तो ये क्वेश्चन ऐसे थे कि अगर बच्चा ना भी पढ़ के गया हो ना, एक बार के लिए मैं बोल दूं कि हाँ आंसर लिखाएगा, बहुत बढ़िया आंसर लिखाएगा। ठीक, नेक्स्ट आता है हमारे पास what is merger and explain various types of merger. ये क्वेश्चन हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट से, और जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट टॉपिक है कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग, वहां से डायरेक्ट क्वेश्चन है मर्जर क्या होता है और उसके आपके टाइप्स। फिर आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स ए, ये हमारा क्वेश्चन है कैपिटल बजटिंग का। अच्छा, यहाँ पे जनरली बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, जनरली जब मैंने मॉक टेस्ट देखे हैं तो इसे डिसीजन मेकिंग की तरह सॉल्व करने लग जाते हैं, बट ये क्वेश्चन हमारा कैपिटल बजटिंग या फाइनेंशियल मैनेजमेंट का है। तो दो चीजें रखिए कि भाई लेबर इंटेंसिव अभी तक वो काम कर रहे थे, अब वो एक प्रोजेक्ट है जिसको इंस्टॉल करना मशीनरी सिस्टम, क्या वो प्रोजेक्ट लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए, उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन गिवन है, you can easily calculate. Next आता है question number six B, the following information has been extracted from the record of X engaged in a large scale customer retailing. Basically ये क्वेश्चन है आपका working capital requirement, working capital requirement निकालनी है आपको, डायरेक्ट क्वेश्चन है। अच्छा, मतलब मॉडरेट लेवल बोलूंगा क्योंकि जनरली इसकी बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते जाते, बट आप अवॉइड मत करना फाइनेंशियल मैनेजमेंट के वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट से। नेक्स्ट एफएमआई का question, what is mutual fund, discuss the type of mutual fund prevalent in India. Moderate level बोल, इजी टू मॉडरेट लेवल बोल सकते हैं क्योंकि म्यूचुअल फंड पता होता है, but types of mutual fund easy question अगर पढ़ा होगा तो यू कैन इजीली आंसर. ठीक, नेक्स्ट आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन ए। हमारे को बैलेंस शीट दे रखी है और उसके बाद हमें बोला गया है रेशियोज कैलकुलेट करनी। इजी टू मॉडरेट, अगर आपको रेशियोज पता होंगी और आपने थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करी होगी तो आप इजीली सारी रेशियोज कैलकुलेट कर सकते हो। लास्ट टाइम थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन था कि रेशियोज दे रखी थी, हमें बैलेंस शीट निकालनी थी। इस बार क्या है, पूरी बैलेंस शीट दे रखी है, सिर्फ रेशियोज निकालनी है। Debt equity ratio, proprietary ratio, solvency ratio, fixed capital ratio from proprietary capital and capital gearing ratio. अगर रेशियोज के फॉर्मूले याद हो और आपको पता हो कि उस फॉर्मूले में क्या क्या चीजें इंक्लूडिंग है, क्योंकि जनरली बच्चा फंसता कहाँ है, लेट्स से उसको ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो है तो ग्रॉस प्रॉफिट में क्या क्या चीजें इंक्लूड होती हैं, क्योंकि डायरेक्टली ग्रॉस प्रॉफिट माइट भी ना दिया हो, बट जो जो एलिमेंट्स मिला के ग्रॉस प्रॉफिट बनता होगा वो एलिमेंट्स दिए होंगे क्वेश्चन में। तो अगर आपको डिटेल में ये सारी रेशियोज पता होंगी तो ईजीएस्ट क्वेश्चन आपका, आप इसको इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। अच्छा, रेशियो बच्चे कंफ्यूज होते हैं, अकाउंट्स में आना चाहिए, एफएम में क्यों आ रहा है? तो अगर आप अपना सिलेबस देखोगे तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में रेशियो एनालिसिस दे रखा है।
What is importance of fund flow statement for the management, what is is different from a cash flow statement. अब ये हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट के फंड फ्लो स्टेटमेंट से क्वेश्चन था और इजी क्वेश्चन, और सेम क्वेश्चन अगर आपने हमारे टेस्ट वगैरह दिए होंगे तो सेम क्वेश्चन आपको मिला होगा, क्योंकि जनरली बच्चा कंपैरिजन वगैरह कैश फ्लो फंड फ्लो में नहीं याद करके जाता, बट अगर आपने टेस्ट सीरीज दी होंगी तो आपको मिले होंगे ये क्वेश्चंस उसमें। ठीक, फिर आता है what is credit rating, discuss objective functions and limitation, direct question FMI का क्रेडिट रेटिंग से। फिर आता है एक्स लिमिटेड की पॉलिसीज दे रखी हैं और उसमें आपको बताना है बेसिकली क्रेडिट रेटिंग मतलब रिसीवेबल्स में से मैनेजमेंट, रिसीवेबल मैनेजमेंट में से क्वेश्चन था, आपको सॉल्व करना था कि क्रेडिट पॉलिसी को चेंज किया जाए या ना किया जाए। फिर आता है हमारे पास details regarding companies are given below, दो डिटेल्स रखी हैं। वॉल्टर मॉडल के अकॉर्डिंग हमें value of equity share calculate करनी थी और हमें डिविडेंड पे आउट रेशियो तीन दे रखे थे, twenty percent, fifty percent and zero percent. अगर आपको वॉल्टर मॉडल का फॉर्मूला याद होगा इजीली आप कैलकुलेट कर सकते हो, मतलब बहुत इजी क्वेश्चन है डिविडेंड डिसीजन का। मतलब अगर आप देख रहे होंगे तो एक दो क्वेश्चन को छोड़ के सारे के सारे क्वेश्चन ही डायरेक्ट हैं आपके। नेक्स्ट है what is a venture capital, explain the functions of venture capital for the development of economy, also discuss the various stages of venture capital. Basically FMI के फाइनेंशियल सर्विसेज में से अगर आपने देखा हो तो वेंचर कैपिटल टॉपिक है, वहां से ये क्वेश्चन आया है। अब देखो क्या है, अगर मैं ओवरऑल की बात करूं, ओवरऑल की बात करूं तो बहुत ही इजी लेवल का इजी लेवल का पेपर है। सर आप इजी कैसे बोल रहे हो? देखो अगर आपने प्रैक्टिस करी होगी, अगर मैं सिर्फ अपनी बात करूं, जब मैं क्वेश्चन पेपर देख रहा था ना तो मेरे को लग ही नहीं रहा था मैं यूपीएससी का क्वेश्चन पेपर देख रहा हूं, मेरे को लग रहा, मेरे को माइंड में वो क्वेश्चन याद आ रहे थे जो मैंने अपने टेस्ट में और टेस्ट सीरीज में डाले हुए थे, प्लस मॉक टेस्ट में डाले हुए थे। याद करो हमने answer writing answer writing series चलाई थी सब्जेक्ट वाइज और मॉक टेस्ट लगाए थे, तो कहीं ना कहीं मेरे को लगा कि 99, मतलब अगर मैं क्वेश्चंस के उसकी बात करूं तो सारे ही क्वेश्चंस के आंसर की प्रैक्टिस आपने वहां करी होगी, हंड्रेड परसेंट करी हुई। हाँ, एक आधे क्वेश्चंस को तो मेरे को ऐसा देख के लगा यार ये तो सेम टू सेम क्वेश्चन ही हमारे वाले ही क्वेश्चन हो गए। तो तभी मैं स्टूडेंट्स को बोलता रहता हूं कि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर लो, कर लो, कर लो और मॉक टेस्ट दे दो। तो अगर आपने वो किया होगा प्रोसेस तो कहीं भी आपको सबसे बहुत ज्यादा इजी पेपर लगने वाला है। ठीक, अब जो स्टूडेंट्स 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको पता चल गया होगा, कहीं ना कहीं मेरे को ऐसा लग रहा है कि कॉम्पिटेटिव एडवांटेज है जो बच्चे कॉमर्स ऑप्ट कर रहे हैं, क्योंकि पेपर का लेवल बहुत ईजी है। अगर आप सिली एरर्स वगैरह अवॉइड कर लोगे तो बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। ठीक, बात समझ आ गई। अब कई सारे स्टूडेंट्स बोलेंगे कि सर आपने सिर्फ क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए, इनके आंसर्स भी डिस्कस करो। तो आंसर्स अब एज you all know, जो हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, कि आंसर्स हम बाद में प्रॉपर सॉल्व करते हैं और उसके पीडीएफ्स आपको प्रोवाइड करते हैं। तो एनरोल स्टूडेंट्स को आपको पता होगा कि आपके कोर्स में सारे सॉल्व आंसर्स मिलते हैं।
ठीक, तो जब मैं बाद में इनके आंसर सॉल्व करूंगा बैठ के आराम से, फिर आपको इनके सारी डिटेल्स मतलब आंसर्स प्रोवाइड करूंगा कोर्स के अंदर। ठीक, ये ब्रीफ डिस्कशन हो गया क्योंकि ये हेल्प करेगा आपको कि हाँ भाई अपनी प्रिपरेशन को किस लेवल पे, किस पेस पे करना है, किस सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करना है, कि हाँ भाई फाइनेंशियल मैनेजमेंट से ज़्यादा क्वेश्चन आए थे तो वो करना ही करना है, टैक्स का क्वेश्चन इस बार अवॉइड नहीं कर सकते तो उस पर फोकस करना ही करना है, सिर्फ न्यूमेरिकल पे फोकस नहीं करना, सिर्फ थ्योरी पे फोकस नहीं करना, दोनों को कंबाइन लेके चलना ही पड़ेगा। ठीक है, समझ आ गया? So that's all for a day. Bye bye, take care, all the best.